हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने बात की थी इलेक्ट्रिक करंट के बारे में। यानी हमने बताया था कि अगर किसी वायर के या फिर कंडक्टर के किसी भी यूनिफॉर्म एरिया से, यूनिट एरिया से पर सेकंड जितना भी चार्ज फ्लो करेगा उसे हम इलेक्ट्रिक करंट कहेंगे। ये मेजरमेंट है, एक मेजर्ड क्वांटिटी है, उसके बेस पे हम इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। बेसिकली इलेक्ट्रिक फ्लो या फिर इलेक्ट्रिक चार्ज का जो फ्लो होता है उसे हम इलेक्ट्रिक करंट कह रहे हैं। मैथमेटिकली हमने बताया था I is equal to Q divided by T। Q यहाँ पर टोटल चार्ज है, T यहाँ पर टोटल टाइम टेकन जितना भी हुआ है सेकंड्स में, और I यहाँ पर सिंबल है इलेक्ट्रिक करंट के लिए। फिर हमने यूनिट बताई थी, I जो होता है Q divided by T होता है, यानी कूलम पर सेकंड। ऐसा यूनिट बताई थी इलेक्ट्रिक करंट की, वो वन एम्पियर होती है। और इसी तरह से छोटी बड़ी यूनिट भी हो सकती है, जैसे आ, मिली एम्पियर के लिए हमारे पास होती है ten power minus three ampere, और माइक्रो एम्पियर के लिए होती है ten power minus six ampere, और मेगा के लिए होती है टेन पावर सिक्स एम्पियर। आज हम बात करते हैं कि इस करंट को चलने में या फिर इन चार्जेस को चलने में हेल्प किस तरह से होती है, हम बाहर से कोई बैटरी अप्लाई करते हैं या कैसे। जब ये चार्जेस किसी फील्ड के असर में चलना शुरू कर देते हैं तब हम इन्हें इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं, और उसे चलाने के लिए जो फोर्स का फील्ड होता है उसे हम कहते हैं electric potential. It is defined as the work done in bringing a unit positive charge from infinity to a point is called as electric potential of that point. अब अगर हम इस ध्यान से देखें इस डेफिनेशन को तो ये थोड़ी सी मुश्किल लगती है, लेकिन जितना मुश्किल लग रही है उतनी ही आसान भी है। चलिए समझते हैं किस तरह से आसान है। मान लीजिए हमारे पास एक चार्ज है Q2, positive charge है, और एक और चार्ज है प्लस क्यू, Q1, जो बहुत दूर रखा गया है। जब हम इनको नज़दीक लेके आएंगे तो डेफिनेटली सेम पोलैरिटी की वजह से ये एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। और यही होगा जब Q1 Q2 के नज़दीक आएगा तो इनमें रिपल्सन बढ़ना शुरू हो जाएगी, लेकिन ये बहुत दूर से रिपल्सन शुरू नहीं होगी, ये एक डेफिनेट रेंज के बाद ही रिपल्सन शुरू होगी, और जिसे फील्ड कहेंगे हम, किसका, Q2 charge का।
ये ठीक वैसा ही है कि एक पर्सन बैठा है तो वो कितनी दूर तक अपने हाथ को लेके जा सकता है, यानी Q2 के चारों तरफ एक फील्ड है जहाँ तक इसके असर को देखा जा सकता है। यहाँ पर ये डैश लाइन से सर्कल बना है जो इसे शो करता है कि ये फील्ड ऑफ चार्ज है। Q1 जब तक इस फील्ड से बाहर है वो आराम से आ सकता है Q2 की तरफ, लेकिन जैसे इस फील्ड के अंदर आ जाएगा वो तो रिपल्सन होना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन फिर भी अगर हमें Q1 को Q2 की तरफ लेके जाना पड़े तो हमें एक फोर्स लगानी पड़ेगी, किसके ऊपर? Q1 के ऊपर, ताकि उस रिपल्सन को ओवरकम कर सकें हम। यानी Q2 और Q1 के बीच में जो रिपल्सन है उसे कम करने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए हमें बाहर से वर्क डन करना पड़ेगा, और इसी वर्क डन को हमने डेफिनेशन में लिया है। It is defined as the work done in bringing a unit positive charge from infinity to that point. यानी बहुत दूर किसी मेजरमेंट से हम उस पॉइंट तक लेके आना चाहते हैं जहाँ तक हमें उस चार्ज को लेके आना है, यानी Q2 तक। तो इस तरह से जब हम लेके आएंगे ने तो एक वर्क डन हमें करना पड़ता है, और ये वर्क डन का अमाउंट लगातार बढ़ता रहता है। जितना आप नज़दीक जाओगे उतना ही वर्क डन हमें ज़्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि रिपल्सन, फोर्स ऑफ रिपल्सन नज़दीक जितनी आएगी उतनी ही इंक्रीज होती रहेगी। तो इस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं कि जितना आप चार्ज के साथ, अ, बैलेंस करोगे यहाँ पे उतना ही हमें क्या करना पड़ेगा, वर्क डन करना पड़ेगा। मैथमेटिकली समझाना चाहें तो V हो जाता है यहाँ पे work done per unit charge. एक चार्ज के विद रिस्पेक्ट में हमें कितना वर्क डन करना पड़ता है वो कहलाता है यहाँ पे electric potential. Unit of V is equal to W divided by Q, 1 joule per coulomb. SI unit की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की एसआई यूनिट बनती है 1 वोल्ट। इसी तरह से हम यहाँ पर बड़ी आसानी से बता सकते हैं कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता क्या है। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस की बात करते हैं। आपने एक सेल ज़रूर देखा होगा। सेल के दोनों एंड पर एक तरफ पॉजिटिव होता है और एक तरफ नेगेटिव साइन होता है। वो बेसिकली रिप्रेजेंट करता है पॉजिटिव पोटेंशियल को और नेगेटिव पोटेंशियल को, यानी negative terminal and positive terminal. अब हम उसके डिफरेंस की बात करते हैं। It is different, वो होता है एक्चुअली पोलैरिटी के बीच में डिफरेंस, यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अलग-अलग तरह का होता है दोनों पर। और अच्छे से इसका मीनिंग समझोगे आप हायर स्टडी में यानी ग्रेजुएशन में। फिलहाल के लिए आप बस इतना समझिए कि जो दो एंड है उनमें पोटेंशियल का डिफरेंस होता है।
Electric potential difference. It is defined as the work done to let one positive charge from one point to another point. जैसे पिछले डायग्राम में आपने देखा था, हम एक चार्ज को बहुत दूर से एक ही पॉइंट की तरफ लेके आ रहे थे, लेकिन अगर यहाँ पर हम उस रास्ते को दो पॉइंट्स में डिवाइड कर दें तो दोनों जगहों पर लगने वाली जो फोर्स होगी वो अलग-अलग होगी। जैसे मैं Q1 को उसी तरह से लेके आता हूँ Q1, Q2 की तरफ, तो उसका एक फील्ड है जहाँ पर इफेक्ट दिखेगा, लेकिन उस फील्ड से बाहर उसका इफेक्ट मिनिमाइज होगा, कम होगा। तो Q1 चला है, पहले A पॉइंट पर है वो, उसके बाद B पॉइंट पर है। तो कोई भी बता सकता है कि A पॉइंट पर जब वो है तो वर्क डन उसे कम करना पड़ रहा है, B पॉइंट पर जब वो है तो वर्क डन उसे ज़्यादा करना पड़ रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डिफरेंस यहाँ पर साफ-साफ देखा जा सकता है। और इस डायग्राम को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ। ए पॉइंट पर जब वो है तो वहाँ पर जो डिफरेंस है वो जो वर्क डन होगा वो कम होगा, बी पॉइंट पर वर्क डन ज़्यादा होगा। दोनों का अगर मैं डिफरेंस निकाल लूँ तो ये डिफरेंस कहलाता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। जैसे बी पॉइंट पर जो वर्क डन है वो ज़्यादा होगा डेफिनेटली, वी बी, यहाँ पे मैंने लिख दिया इसको, V B is equal to W B divide by Q. और ए पॉइंट पर जो वर्क डन होगा same formula V A is equal to W A divide by Q, लेकिन मेजरमेंट जब हम करेंगे इनकी तो ये कम ज़्यादा निकलेंगे, इसलिए इनमें डिफरेंस भी आएगा। तो डिफरेंस हम ग्रेटर में से जो लेस है वो माइनस कर देते हैं, V B minus V A. क्यों ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि हम ए से बी की तरफ चल रहे थे, यानी फाइनल पॉइंट यहाँ पर बी है, तो फाइनल में से इनिशियल हमें घटाना पड़ता है, ठीक है। तो ये हमने ऐसे पुटअप किया formula W A B divide by Q, ये बन गया हमारे पास। V A B is equal to W A B divide by Q, ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा। Here A B is due to movement from A to B. जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे ए से बी हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमने मूवमेंट ए से बी की तरफ की है। तो ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस है, दोनों की यूनिट वोल्ट रहेगी क्योंकि सेम फिजिकल क्वांटिटी है, तो उनका डिफरेंस, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन सब कुछ सेम चीज़ रहेंगी। डिफरेंस और एडिशन सेम रहेंगे, मल्टीप्लिकेशन में डिफरेंस आ सकता है। ओके, आज हम इतना ही करते हैं। All the best.